Hello everyone, welcome to this video. So इस वीडियो में मैं आपको कुछ बेसिक स्टेप बताऊंगा और एक्चुअली बिलीव मी ये बेसिक स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप अपनी जर्नी स्टार्ट करते हो, क्योंकि जब तक आप समझोगे नहीं कि google indexing काम कैसे करता है, किस तरीके से क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है, तो फिर सिर्फ चीज़ें करने से रिजल्ट नहीं मिलती है। तो मेरी कोशिश यही होगी कि मैं वही छोटी-छोटी चीज़ें और जो इम्पोर्टेंट बेसिक स्टफ जो व्हाट वी इग्नोर, ओके, तो मैं उसको आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूं। आप देखोगे कि just fixing such type of problems आपको बहुत अच्छे तरीके के रिजल्ट मिलेंगे। Okay, in technical SEO also बहुत छोटी-छोटी चीज़ें बहुत इम्पैक्ट करती है, बहुत बारीकी से हमें चेक करना होता है, ऑडिट करना होता है किसी भी वेबसाइट को और फिर उस एरर को सॉल्व करना होता है। और आप देखोगे कि कितना इम्पैक्ट करता है वो सर्च इंजन रैंकिंग के ऊपर। तो google indexing कैसे किसी भी पेज को आप अपने गूगल के डेटाबेस पे इंडेक्स करा सकते हो, ठीक है। किसी भी वेबसाइट को जब आप न्यू बनाते हो तो क्या-क्या चीज़ें आपको माइंड पे रखनी है और फिर काम स्टार्ट करना है, ठीक है। तो generally what we are doing, simply making a website, doing any, वो कंप्लीट भी नहीं होती है, कभी-कभी आपने कुछ भी नहीं किया होता है और फिर आप उसको सर्च कंसोल के ऊपर आप उसको जाकर uh, ये करते हो, सबमिट करते हो, ठीक है। तो मैं बताऊंगा एक प्रोसेस, एक तरीका जिससे आप ये सारा काम अच्छे से आप कर सकते हो। तो लेट्स चेक इट आउट। तो first of all Google indexing, there is no slide, मैं स्लाइड से मैं एक्चुअली uh, नहीं बता पाता हूँ। कोई भी ऐसा स्टेप जिसको मुझे uh, देखकर फिर उसको रिपीट कर कर बताना पड़े तो वो मैं नहीं कर पाता हूँ, ठीक है। इसलिए जो भी होगा मैं आपको इसी तरीके से लाइव बताऊंगा। The end goal is to provide that information. वो इंफॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो समझ जाओ आप, ठीक है। ये decorative slides and all such type of things वो नहीं होता है मुझसे, ठीक है। तो google indexing के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है आपको ये समझना कि इंडेक्सिंग के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट गूगल बॉट्स होते हैं। Let's understand few important stuff. Google bots, ठीक है, इनका काम क्या होता है? जब भी कोई एक न्यू सर्च इंजन, जब भी कोई एक new website, every day there are tons of websites getting launch, बहुत सारे वेबसाइट्स हैं, मेनी वेबसाइट्स वेब पेज के ऊपर आती है, ठीक है। तो आप सोचो कि ये google bots billions of pages या फिर लाख लाखों वेबसाइट्स होते हैं, तो कैसे कितनी कैसे वो समझता है कि कौन सी वेबसाइट आज आज न्यू आई है, उसको क्रॉल करना है, उसको इंडेक्स करना है, उसको चेक करना है, सारा पैरामीटर सब कुछ देखना है। You know how big task it is, right. तो google bot का काम ही यही होता है कि डिफरेंट डिफरेंट पेजेस को वो डिस्कवर कर सके। जब कोई पेजेस को वो डिस्कवर करता है तो फिर वो <clears throat> index करने के लिए अपने डेटाबेस के ऊपर फिर वो इंडेक्स करता है Google Search Engine के ऊपर, ठीक है। जब तक वो डिस्कवर ही नहीं कर सकेगा तो फिर किसी भी पेज को इंडेक्स करना बहुत बहुत मुश्किल वाली बात हो जाती है। जब भी आप काम करते हो तो इन आ, हमारा कॉन्सेप्ट क्या होगा कि किस तरह अपने वेबसाइट को गूगल को बताना है कि यस हमारी वेबसाइट वेब पे वेब के ऊपर लाइव है, आप इसको आकर चेक कीजिए, आप अपने मेरे जो पेजेस है आप उसको क्रॉल कीजिए और अपने डेटाबेस के ऊपर इंडेक्स कीजिए। आपको बस ये काम करना है, अच्छे तरीके से ये काम करना है, ठीक है। तो इसके पीछे ही काफी लॉजिक्स हैं, ठीक है। तो मैं इस इसके ऊपर भी मैं उतना डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि google bot भी itself is a self big topic, लेकिन बस सिंपली मैं आपको समझाने के लिए ये बता रहा हूँ कि वो स्कैन करते हैं, वो डिस्कवर करते हैं, फिर वेब पेज को स्कैन करते हैं, फिर आप डिफरेंट टैग्स लगाते हो, किसको चेक करना है, किसको चेक नहीं करना है, like there is meta tags, किसको क्रॉल करना आप बताते हो, उसके अकॉर्डिंग ये uh, उस पेज के ऊपर चेक करता है, ठीक है। These are some parameters. It means किसको फॉलो करना है, किसको नहीं फॉलो करना है, सारा कुछ आपके कंट्रोल के ऊपर होता है। किसको इंडेक्स करना है, किसको फॉलो करना है, सब कुछ आपके कंट्रोल के ऊपर होता है। तो आपको सब अच्छे से चेक करना है कि किस तरीके से आपने सारा सेटअप किया है, ओके। तो इस कॉन्सेप्ट से एक वर्ड जो यहाँ मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि पहले बॉट्स डिस्कवर करते हैं किसी पेजेस को, फिर उसको स्कैन करते हैं, उसके उसको देखते हैं what are the type of उसके एल्गोरिदम के अकॉर्डिंग, गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग चीजों को देखा जाता है, ठीक है। फिर वो गूगल इंडेक्स के ऊपर इंडेक्स होती है और फिर आ, कोई अगर उस क्वेरी को टाइप करते हैं गूगल के ऊपर तो फिर आपकी वेबसाइट अगेन सर्च मैट्रिक्स के ऊपर जाकर वो पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग फिर वो रैंकिंग के ऊपर वो शो करती है। ये एक छोटा सा प्रोसेस है, ठीक है। तो आप मेन कॉन्सेप्ट हमारा ये है कि आपको अपने पेज को डिस्कवर कैसे कराओगे, आपने न्यू फ्रेश वेबसाइट आपने बनाया है, ठीक है। तो क्या क्या चीजें हो सकती है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पेजेस के ऊपर एक पेज से दूसरे पेज तक google bot जा सके और अच्छे से फिर डिफरेंट पेज के ऊपर वो जा सके अच्छे से और डिफरेंट डिफरेंट पेजेस को वो समझ सके, क्रॉल कर सके, ठीक है। इसके लिए we have to use strong interlinking. ये इंटरलिंकिंग काफी चीजों के, के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्रॉलिंग के लिए भी इंटरलिंकिंग इंपॉर्टेंट है। तो आप अपने पेजेस के कभी भी सबमिट करने से पहले, सर्च कंसोल में अपने वेब पेज को सबमिट करने से पहले ये सारा काम आप कर लीजिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि थीम मीन्स डमी टाइप की साइट से आपने फर्स्ट उसको कंसोल के ऊपर आपने डाल दिया, फिर आप उसके ऊपर काम करना शुरू कर रहे हो, नहीं, टोटल काम आप कर लीजिए, जो भी पेजेस इंटरलिंकिंग है, जिस तरीके से आपकी चीजों को ये काम करना है आप ये कर सकते कर लीजिए। उसके बाद फिर नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आपको जाना है। तो इंटरलिंकिंग का बेस्ट मैं तरीका बता रहा हूँ। इंटरलिंकिंग का बेस्ट तरीका क्या होता है, एक ये आप देख सकते हो developer dot google dot com slash search. Okay, यहाँ पे आप देखो कितनी बड़ी साइट है। आपकी वेबसाइट भी इसी तरीके से होती है ना, there are many web pages, there are lot of things. तो यहाँ से आप क्या-क्या आइडियाज ले सकते हो। सपोज ये बहुत बड़ी आपकी एक वेबसाइट है, तो इसने किस तरीके से अरेंज किया चीजों को, ये होम पेज है, आप देखो ये बहुत क्लियर आइडिया आपको देगा, ये कि, किस तरीके से इसने काम किया, ये देख सकते हो आप, ठीक है। बहुत बड़ी साइट है, आप देख सकते हो कितने पेजेस हैं इसके ऊपर, लेकिन कितना अच्छा से इसने अपने साइट को अरेंज किया है। इसी तरीके से आपको इतने सारे कंटेंट होने के बावजूद इसने अपने इस तरीके से इसने अपने वेब, वेब पेज को सेटअप किया है जिससे आप कहीं भी जा सकते हो। अब मैं यहाँ पे हूँ, मुझे देखना है, आप देखो कितनी बड़ी वेब पेज है, फिर भी मैं हर एक टॉपिक को अच्छे से समझने के लिए वहां पे इजीली जा सकता हूँ, इजीली जा सकता हूँ। अब मैं रोबोट डॉट टी एक्स टी को ओपन करता हूँ, आप देखो यहाँ पे भी गाइड्स हैं, ये देख सकते हो आप, ठीक है, robot dot T X T and then उसके अकॉर्डिंग स्टफ्स हैं। फिर जब आप इस पेज के ऊपर आओगे, ठीक है, आप देखो इंटरलिंकिंग इनकी कितनी जबरदस्त है, आप देख सकते हो, ठीक है, कंटेंट के अंदर से इंटरलिंकिंग कितना प्रॉपर वे में इन्होंने किया है। ये एक तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, इंटरलिंकिंग का एक सबसे जबरदस्त तरीका ये आपके वेब पेज के ऊपर होना चाहिए। इट मीन्स कि कभी भी आप वेब पेज, वेब, वेबसाइट बनाते हो, उसके अंदर पेजेस बनाते हो, तो डेफिनेटली ये खुद आपको करना पड़ेगा कि आप अपने वेब पेज के ऊपर जाकर डिफरेंट पेज को आप लिंक कैसे कर सकते हो, वहां पे किस तरीके से कंटेक्स्ट होना चाहिए जो उस पेज को शो बता सके। जैसे कि मैं बिना इस पेज को विजिट किए, ठीक है, मैं बिना इस पेज को विजिट किए मैं जानता हूं कि मैं अगर इसको ओपन करूंगा तो ये किस बारे में होगा। तो एंकर टेक्स्ट और linking and then contextual linking किस तरीके से करना है आपको, ये आपको समझना है। किसी भी तरीके से ऐसा नहीं है कि किसी भी तरीके से इररिलेवेंट चीजों को आप लिंक करो, नहीं। अब मैं यहाँ पर आ रहा हूँ, password protecting private files on your server, अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो डेफिनेटली यहाँ पे ऐसा कंटेंट है जो इसके रिलेटेड यहाँ पे बात हो रही है, आप देख सकते हो। यही गूगल चाहता है, ठीक है, कि आप जब इंटरलिंकिंग करो तो एक प्रॉपर तरीके से आप इंटरलिंकिंग करो और नेविगेशन भी तैयार करो तो एक प्रॉपर अच्छे तरीके से नेविगेशन तैयार करो। कितनी बड़ी साइट है ये मायने नहीं रखती है, आपने उसको किस तरीके से सेट किया है ये मायने रखती है, ठीक है। तो ये मैं आपको लाइव अच्छे से बिल्कुल प्रैक्टिकल वे में आपको समझा रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ, आप देखो इसको रिसर्च करो। फिर दूसरा है विकीपीडिया। विकीपीडिया कितनी बड़ी साइट है, जब आप विकीपीडिया के ऊपर आप जाओगे, ठीक है, जब आप विकीपीडिया के ऊपर जाओगे तो वहां पे देखो इंटरलिंकिंग का कितना जबरदस्त तरीके से यूज होता है। ये तो खैर बहुत बड़ी साइट है तो कोई इशू नहीं है, they can do, but according to your website, ठीक है, अकॉर्डिंग टू योर वेबसाइट इस तरीके से आप ये काम करो। कहीं पर भी आपने उसके रिलेटेड कुछ टर्म्स आपने मेंशन किया है तो डेफिनेटली आप उसको प्रॉपर तरीके से आप उसको लिंक करो, आपके दूसरे पेजेस को लिंक करो, ठीक है। इससे आपकी बहुत हेल्प होगी क्रॉलिंग में, तो डेफिनेटली हेल्प होगी, लेकिन आप देखोगे सर्च इंजन रैंकिंग के अंदर भी इससे आपको बहुत बहुत बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। Site structure, यस, अभी मैंने इसको डिस्कस किया आपके सामने साइट स्ट्रक्चर के बारे में। तो many of the time things are complicated. आप सोचते हो कि heavy design, lot of things, बहुत सारे uh, चीज़ों के ऊपर आप बहुत कंटेंट हिडन हो जाता है, बहुत कंटेंट हाइड हो जाता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो जाती है जो आपको पता नहीं चलता है, ठीक है। Make your site neat and clean, make your site proper navigation proper होना चाहिए और इजी टू यूजर के लिए बहुत इजी होना चाहिए, कहीं पे भी वो जाकर अपनी चीज़ों को समझ सके। लाइट वेट होना चाहिए साइट आपकी और अच्छे से लोडिंग फास्ट सब कुछ अच्छे से होना चाहिए। क्रॉलिंग अब एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ कॉन्सेप्ट है, ठीक है, साइट स्ट्रक्चर के अंदर जो लोडिंग फास्ट स्पीड के अंदर जो होती है। सर्वर एरर्स, सर्वर एरर्स के कारण गूगल बॉट को चाहिए एक रिस्पॉन्स टाइम। जब जब आप किसी भी कहीं से भी पिंग होता है, गूगल बॉट आपके वेबसाइट के ऊपर आता है, तो फिर वो आपकी वेबसाइट्स के ऊपर जब आए, अगर वो आकर देखे आपके सर्वर रिस्पॉन्स ही नहीं कर रही है, आपके सर्वर के ऊपर इश्यू है, तो कैसे क्रॉल होगा आपका साइट? आप इसको सोचो, ठीक है। तो आपको कोई भी चीप होस्टिंग किसी भी तरीके से अगर आप सोचते हो कि यार मैंने तो होस्ट कर दिया है वेबसाइट को, ये तो लाइव हो गई है, लेकिन आपको पता नहीं है वो डाउन टाइम किस तरीके से कब होता है। तो यहाँ यूजर के साथ साथ बॉट्स भी आपके वेबसाइट्स को रेगुलर इंटरवल के ऊपर विजिट करती है, ठीक है। और जब वो विजिट करती है वहां पे अगर 404 या फिर server error, any server error can happen, या किसी भी तरीके से अगर पेज, पेजेस वहां है नहीं है, तो ये सारा कुछ आपको चेक करना है अच्छे से। सर्वर एरर्स के ऊपर you know what are the server errors, ठीक है।
फाइव सर्वर एरर 500 और जो भी तरीके से है। तो अगर इंटरनल सर्वर इस तरीके से, ठीक है, तो यहाँ पे अगर आपकी वेबसाइट के ऊपर गूगल क्रॉलर आते हैं, ठीक है, और सर्वर एरर फाइंड होती है, तो अगेन क्रॉलिंग पे प्रॉब्लम फेस करने को मिलेगा, और जहाँ आपकी क्रॉलिंग डिस्टर्ब हो गई आपका पूरा indexing डिस्टर्ब हो जाएगा। ये ये हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। ये एक दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है site स्ट्रक्चर में भी और ये सर्वर एरर में भी। ओके, तो site स्ट्रक्चर में बिल्कुल अच्छे से नीट एंड क्लीन, और थीम्स के लिए ऐसा कोई इशू नहीं है भाई कि थीम्स के ऊपर बहुत लोग ये रहते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। आप अच्छे से आप यूज़ कर सकते हो। जनरेट प्रेस अच्छा है, कैडेंस अच्छा है, जेनेसिस अच्छा है, आपका एस्ट्रा अच्छा है, ये सारे लाइट वेट बहुत अच्छी है जिसमें ज़्यादा बल्कि सी mean C S S themes इस तरीके से इशू कर फेस नहीं होती है। तो ये सब ठीक है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो जिसके ऊपर उतना ज़्यादा हेवी ना हो। ओके, तो server error is a different important role. Now link links, yes, तो लिंक्स के लिए मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूं। लिंक्स के लिए अगर आपकी वेबसाइट है, यहां से जैसे कि एक मैंने पहला आपको बताया था कि इंटरलिंकिंग के ऊपर बॉट्स फाइंड your pages, तो यहां से आप ये काम कर सकते हो, बॉट्स को आप बता सकते हो, मींस वो उसको आप डिस्कवर करा सकते हो ये स्ट्रेटेजी से। अगर एनी वेब, इसलिए बोला जाता है कि कोई अगर हाई ट्रैफिक की वेबसाइट है, कोई अच्छी वेबसाइट है जैसे कि गूगल न्यूज़ वेबसाइट, उसके ऊपर indexing भी प्रॉपर होती है, बहुत हर टाइम आप देखोगे गूगल बॉट्स फ्रिक्वेंटली विजिट करते हैं और उसमें ट्रैफिक भी अच्छी होती है, ठीक है। तो अगर आप किसी भी, ठीक है, जस्ट वेट, तो अगर किसी भी तरीके से सपोज ये आपकी वेबसाइट है, ये आपकी वेबसाइट है, it is a good example, website B आपकी वेबसाइट है और वेबसाइट ए कोई भी एक डिफरेंट वेबसाइट है, सपोज uh, कोई एक अच्छी वेबसाइट है जिसके ऊपर ट्रैफिक भी है, गूगल न्यूज वेबसाइट भी है। अब वहां से बहुत सारे वेब पेजेस हैं, वहां के किसी वेब पेजेस से आपने एक लिंक लिया, ओके, तो definitely Google crawler, okay, Google crawler first visit this page, this web page, क्योंकि इसके ऊपर uh, वो हमेशा फ्रिक्वेंटली विजिट कर रहा है, और फिर उस पेज को भी वो क्रॉल करेगी। जितना क्रॉलिंग का सिस्टम को समझना है आपको, जैसे कि उसने उस पेज को क्रॉल किया तो वहां से जितने एक्सटर्नल लिंक्स हैं, ठीक है, वहां से जितने एक्सटर्नल लिंक्स हैं उनको भी वो क्रॉल करती है, ओके। तो जैसे उसने अपने एक्सटर्नल लिंक्स को उसने क्रॉल किया, वो सीधा आपके पेज को, पेज के ऊपर आ जाएगा, सीधा यहाँ से फिर आपके पेज के ऊपर ये क्रॉलर विजिट कर जाएगी। तो अभी तक आपने किसी को नहीं बताया कि आपकी वेबसाइट लाइव है, क्रॉलर कैसे आया, तो आपने ये, ये तरीका आजमाया कि आप एक, एक अच्छे लिंक्स आपने लिया एक ट्रैफिक वाली साइट से और अच्छे पेज जहाँ से क्रॉलर आपके पेज को डिस्कवर कर सके। तो अगेन आपके crawler will visit your page, और जब क्रॉलर आपके पेज वेबसाइट के ऊपर विजिट करता है तो अगेन फिर वो सारी चीज को एनालाइज करके site map and all different different pages, फिर वो आपकी पेज को इंडेक्स करता है, ठीक है, क्रॉल करके। तो ये एक और तरीका है कि आप अपने पेज को डिस्कवर करा सकते हो, डिस्कवर करा सकते हो, ठीक है। तो ये तरीका मैं आपको बता रहा हूँ और ये सारा कॉन्सेप्ट के ऊपर ही बेस्ड है, इसलिए मैं आपको अच्छे से बता रहा हूँ। तो जब भी आप स्टार्ट करो या कुछ भी करो तो ये डेड लिंक्स के बारे में मैं बात नहीं कर रहा हूँ, डेड लिंक्स का यहाँ पर चक्कर नहीं है। और इसी कॉन्सेप्ट से बैकलिंक्स के भी आप अराउंड अच्छे से काम कर सकते हो। और हमेशा ट्रैफिक वाली लिंक्स जो होती है और वैल्यू वाली लिंक्स जो होती है वो हमेशा हेल्प करता है इन टर्म्स, क्योंकि जब विजिटर आपके साइट के ऊपर विजिट करना स्टार्ट करते हैं तो आपकी ऑलरेडी अथॉरिटी इंक्रीज होना शुरू होता है। ये D R D A P A से अथॉरिटी इंक्रीज नहीं होती है। ये सारे भी बहुत सारे ऐसे सिग्नल्स हैं, ऐसे चीजें हैं जो दिखती दिखता नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी वेबसाइट की अथॉरिटी को इंक्रीज करता है। जितना ज्यादा यूजर डिफरेंट डिफरेंट लिंक से आपकी वेबसाइट के ऊपर विजिट करता है, उतना एक अथॉरिटी लेवल आपकी इंक्रीज होती है इन आईज ऑफ गूगल। और गूगल के सामने आपको बस अपनी अथॉरिटी को इंक्रीज करना है, उसके बहुत डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स हैं, ठीक है। तो यहाँ तक so all clear. So links is done, server error is done, site structure is done, fast loading, uh, mobile friendliness, ये सारा stuff you know that, no problem in that. Now again एक important concept, low competition keyword. अच्छा, इसका क्या कॉन्सेप्ट है? तो मैं आपको बताता चलूं कि जितना फ्रीक्वेंटली गूगल गूगल बॉट्स आपके पेजेस के ऊपर विजिट करेंगे, उतनी अच्छी आपकी एक frequency ऑफ indexing, ठीक है। You can say that कि एक टाइम होता है, एक वो एक किसी न्यू वेबसाइट को वो समझता है कि हाँ ये अपने मीन्स इस वेबसाइट में कुछ वैल्यू है क्योंकि इसके ऊपर क्रॉल हो रही है, टाइम टू टाइम अच्छे से क्रॉल हो रही है, तो that is something a good signal और वो रैंकिंग के ऊपर भी आपको हेल्प करते हैं। लेकिन एक और वेबसाइट है आपके पास, आप खुद इमेजिन करो उसके ऊपर क्रॉल ही नहीं होता है कभी भी। आज क्रॉलर ने क्रॉल कर लिया, फिर वो वन मंथ के बाद क्रॉल करे, जैसे कि वन टू पेज की साइट है, उसमें कोई अपडेट नहीं हो रहा है, उसमें कुछ भी नहीं हो रहा है, उसमें कहीं से कोई एक्टिविटी नहीं हो रहा है, ठीक है, कोई रैंकिंग के ऊपर भी नहीं आ रही है, विजिटर्स भी नहीं आ रहे हैं, कुछ भी नहीं हो रहा है।
तो वहाँ पे क्रॉलर अगर आएँगे ही नहीं तो फिर कैसे सिस्टम और कैसे आपको एक बेटर रिजल्ट मिलेगा। indexing की भी प्रॉब्लम आपको फेस करने को मिलेगी। आप देखोगे कि बहुत ऐसी साइट्स हैं जो फ्रिक्वेंटली कंटेंट पे काम करते हैं, एक वेलोसिटी मेंटेन करते हैं, उनकी वेबसाइट की indexing प्रॉपर होती है। आप इसको हमेशा देखोगे, ठीक है। तो इससे आपका काम इसमें क्या करना है कि जब भी आप साइट को स्टार्ट करो, तो यहाँ हमारा कॉन्सेप्ट है कि जितना ज्यादा फ्रिक्वेंटली क्रॉल हो सके उतने उतना अच्छा है आपके वेबसाइट के लिए। और जब विजिटर ऑलरेडी आपके वेबसाइट के ऊपर आना स्टार्ट करेंगे तो क्रॉलिंग ऑलवेज बेटर होना स्टार्ट हो जाएगी। Means the more number of visitor starts, the crawler also starts understanding your frequency, means understanding your some uh, that the website is some pretty well uh, performing good, इसलिए विजिटर्स आपकी वेबसाइट के ऊपर आ रहे हैं। आप कहीं ना कहीं यूजर को सेटिस्फाई कर रहे हो, उनकी आप हेल्प कर रहे हो, ठीक है। तो टाइम टू टाइम पब्लिश करना कंटेंट और लो कंपटीशन के लिए पहले जब आप स्टार्ट करो लो कंपटीशन कीवर्ड से स्टार्ट करो ताकि कुछ विजिटर आ सके according to high competition keyword. अगर कोई स्टार्ट ही करते हैं हाई कंपटीशन कीवर्ड से, जिसको आप सोचो कि बस बैकलिंक बनाते जाएँ, चार पाँच छह महीने तक बैकलिंक बनाते जाएँ और फिर जाकर वो रैंक होगी, फिर जाकर वो सारा ठीक मीन्स सिनेरियो होगा, तो इससे बेटर है कि आप सबसे पहले लो कंपटीशन कीवर्ड के ऊपर काम करें। उससे क्या होता है कि आप देखोगे कुछ ना कुछ विजिटर्स आपके वेबसाइट के ऊपर आना स्टार्ट कर जाते हैं, ठीक है। और जब विजिटर आना स्टार्ट कर जाते हैं तो बहुत सारी चीजें एक सिग्नल मिलता है गूगल को that something is performing good, और फिर वहाँ से ये सारी चीजें दिखती नहीं है, हिडन होता है, लेकिन ये आपको हेल्प करती है ग्रो करने के लिए, न्यू साइट को ग्रो करने के लिए ये सबसे अच्छी तरीके से स्ट्रेटेजीज होती है। तो लो कंपटीशन कीवर्ड के साथ स्टार्ट करो, वॉल्यूम को आपको मत, आप मत देखो, डे का दो तीन भी आ जाए, मंथ का भी 200 150 भी अगर आ जाए, तो in compare to zero visitors per month उससे बहुत बेहतर है। ट्रैफिक इज द थिंग, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि जब भी आप स्टार्ट करो लो कंपटीशन कीवर्ड के साथ स्टार्ट करो, फिर धीरे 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 ऑथोरिटी गेन होती है, फिर आप मीडियम के ऊपर, फिर आप स्लोली स्लोली फिर आप अच्छे खासे कीवर्ड्स के ऊपर आप जाके ये करते हो, ठीक है। तो keep in the mind, Google always like topic specific websites. It means, अब इसका एक अलग कॉन्सेप्ट है।
क्वालिटी डेफिनेटली गूगल को पसंद है क्वालिटी, और जो उनका एक मकसद होता है कि आप यूजर को हेल्प आउट कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। तो यहाँ पे एक ऐसी साइट को मैंने टेस्ट किया था, मीन्स ऐसी साइट्स जो आप जब आप काम कर रहे हो, कुछ कीवर्ड्स के ऊपर आप काम कर रहे हो, तो उसमें थोड़ी सी रेलिवेंसी का ख्याल रखो, थोड़ा सा नीच टॉपिक के ऊपर ज़्यादा कीवर्ड का कवर करने की आप कोशिश करो। इससे क्या होगा कि इससे गूगल गाइडलाइन के according that means some quality content और उनके जो पैरामीटर्स होते हैं उनको वो बहुत अच्छे से पास कर जाती है। ओके, तो इस तरीके से आप थोड़ा सा इसको रेलिवेंसी को मेंटेन करके आप अगर चलोगे तो you will see some good result, some good pretty result. ये मैं एडिशनली आपको बता रहा हूँ, you will find. जैसे कि आपका कीवर्ड मल्टीपल टाइप के प्रोडक्ट्स मींस टॉपिक के ऊपर है, इसमें भी कोई भी टॉपिक को आप कवर कर रहे हो तो उसके ऊपर भी बहुत सारे सपोर्टिंग पेजेस होते हैं, बहुत सारे रेलिवेंट पेजेस होते हैं, तो आप ट्राई करो कि साथ में आप उसके साथ चलो सपोर्टिंग पेजेस के भी आप क्रिएट करो, फिर प्रॉपर इंटरलिंकिंग करो, ठीक है। इस तरीके से अगर आप चलोगे तो you will see some pretty good results. Okay, so far all thing is clear. Okay, then search console. Okay, ये सारा काम आपने कर लिया, सेटअप आपने साइट को कर लिया, होस्टिंग वगैरह, एवरीथिंग एल्स, साइट सब कुछ आपने कर लिया। फिर आप साइट मैप को जनरेट करोगे, किसी भी ऐसे प्लगइन से आप साइट मैप को जनरेट करोगे। फिर आप कंसोल के ऊपर जाकर साइट मैप को सबमिट करेंगे। सबमिट करने का मकसद क्या होता है, अगेन ये तो एक डायरेक्टली होता है कि आपने डायरेक्टली गूगल को बता दिया कि यस मेरी वेबसाइट गूगल के ऊपर आ चुकी है, आप क्रॉल करके मेरी साइट को इंडेक्स कर लो, इसका ये मकसद होता है, ठीक है। आप वहां जाके वन टाइम आप फेच कराएंगे अपने, जब आप अपने रूट डोमेन को फेच कराओगे तो make sure that root domain से जो जिस तरीके से अभी मैंने आपको बताया था, different different category pages, different different links को एक प्रॉपर तरीके से आपने नेविगेट, लिंकिंग, होम पेज सब कुछ आपने अच्छा से किया, सो that जब वो रूट डोमेन के ऊपर वो क्रॉल करे तो आपके different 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 pages के ऊपर भी जाकर वो करे। साइट मैप तो ये खैर डिस्कवर करेगी ही आपके पेजेस को, लेकिन इंटरलिंकिंग आपकी स्ट्रांग होने से ये आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगी, ठीक है। तो ये सारा काम होने के बाद फिर आप साइट मैप के सर्च कंसोल के ऊपर जाकर ये काम करो, वन टाइम फेच करा लो, इंटरनेशनल टारगेटिंग जो भी होता है आप उसको सेटअप कर लो, फिर आप देखोगे you will see the best practices. Okay, so guys all clear so far, right? Indexing के ऊपर और क्या क्या चीजें आप फॉलो कर सकते हो? Yes, low competition, all stuff, link servers, and then yes, social authority signal. अब ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड स्टफ है और मिथ भी है इसमें। खैर आपको <laughs> ये कहीं कुछ ऐसा पैरामीटर्स नहीं है देखने के लिए, ठीक है, लेकिन अब मैं इसका कॉन्सेप्ट आपको बताता हूँ। सोशल अथॉरिटी सिग्नल का मतलब क्या होता है। सोशल अथॉरिटी, इसका एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट आप समझो कि आपका कोई, कोई भी एक न्यू कोई कंपनी है, ठीक है, और वो कंपनी के पास आप जा रहे हो अपनी डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज कराने के लिए या SEO की सर्विसेज कराने के लिए आप जा रहे हो। आप कैसा रिसर्च करेंगे कि वो कंपनी एग्जिस्ट करती है? तो उसका एक बेहतरीन तरीका क्या होता है कि आप जाकर डिफरेंट डिफरेंट सोशल चैनल्स के ऊपर आप जाकर देखोगे उसकी एग्जिस्टेंस, पहला तो वो कब से एग्जिस्ट कर रहा है, ट्विटर पे वो किस तरीके से वो है या नहीं। आप देखोगे अगर उसका वेब के ऊपर, फुल इंटरनेट के ऊपर कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं है, तो क्या आप ट्रस्ट करोगे? यहाँ कोई पैरामीटर नहीं है, अगेन मैं बोल रहा हूँ डीआरवीआर या कोई सिग्नल नहीं है, लेकिन क्या आप ट्रस्ट करोगे? सिंपल इज दैट. तो this is some hidden signal जो गूगल को एक ट्रस्ट फॉर्म करने के फॉर्म करने में हेल्प आउट करता है। जब आप देखोगे कि आपके पिंटरेस्ट पेज है, सेम लोगोज है, फिर अच्छे से आपने पब्लिश किया कंटेंट को, ट्विटर हैंडल्स है, वहां पर भी आपने मेंशन किया अपने वेबसाइट को, दिस आर सम अथॉरिटी, फिर वेब पेज है, क्योंकि ये सबसे बड़ी अथॉरिटी सोशल सिग्नल्स है, ठीक है। ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि सोशल सिग्नल से आप रैंक कर रहे हो, ये नहीं बोल रहा हूँ, it helps in building some trust, okay. तो जब आप सोशल सिग्नल को इन सारे नेटवर्क के ऊपर आप काम करते हो, फिर आपके शेयर्स होते हैं, फिर आपका वो वेबसाइट्स फाइंड आउट करता है, तो वहां पे भी बहुत अच्छी क्रॉलिंग होती है चीजों को। आप देखोगे कि कितने रेडिट के पोस्ट इंडेक्स होके इंस्टेंटली रैंक कर जाते हैं, ये आप देख रहे हो ना रेडिट के, आप वहाँ रेडिट पे जाके आप देखोगे कितने सारे क्वेरीज हैं जो रैंक होते हैं, क्वेरास कितना बड़ा नेटवर्क है, वहां पे आप देखोगे जाके कि वहां पे भी क्वेश्चंस कितने अच्छे से इंडेक्स होती है और वो रैंकिंग के ऊपर आती है। तो आपका एक कोरा आपके वेबसाइट के नेम से अगर हो, वहां पर आप कुछ डिस्कस कर रहे हो, तो ये कितना अच्छा होगा। जब कोई पेज वहां रैंक हो रहा है, अगेन वो क्रॉल हो रही है, फिर गूगल भी देख रहा है कि यस वहां पे भी कोरा के प्रोफाइल के ऊपर आपका वेबसाइट है, तो ट्रस्ट आप देखो कितना अच्छे से प्रोवाइड हो रहा है, वहां से भी गूगल फाइंड आउट कर रहा है आपकी वेबसाइट, ठीक है। तो ये ट्रस्ट सिग्नल होता है, इंपॉर्टेंट होता है, ये आपको हेल्प आउट करता है एक, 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 एक ट्रस्टेड सोर्स के ऊपर, ठीक है। तो इससे भी आपको हेल्प मिलती है एक प्रॉपर साइट को आगे लेके चलने के लिए। और google indexing के ऊपर जितना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था हमारा, यस एक और इंपॉर्टेंट है वीडियो एम्बेड। जब भी आप सर्च कंसोल के ऊपर आपने काम कर लिया, आपने अपने आ, आपने अपने सब, आपने सबमिट करवा दिया, ठीक है।
साइट मैप सबमिट आपने करवा दिया, तो साइट मैप डिफरेंट डिफरेंट तरीके के होते हैं, वीडियो साइट मैप भी है, इमेज साइट मैप भी है, आपका एक नॉर्मल वो साइट मैप भी है। तो वीडियो इम्बेड आप अपने वेबसाइट के ऊपर किया करो। वीडियो इम्बेड का मतलब है आप जब भी क्रिएट करो अपनी वेबसाइट पे तो उसमें एक यूट्यूब का video authority, YouTube is very good authority, you know that, वहां से आप सिंपली अपने नीच रेलिवेंट वीडियोस को आप इम्बेड किया करो, ठीक है। अब इम्बेड करने के बाद आप कोई भी प्लगइन यूज कर सकते हो, video embed site map, video का एक अलग साइट मैप जनरेट होगा। सिंपल आप कोई भी प्लगइन यूज करो, वीडियो का साइट मैप आपको जनरेट करना है। ये इतना जबरदस्त सिग्नल प्रोवाइड करता है आपके वेब पेज के अकॉर्डिंग गूगल को कि आपकी indexing बहुत अच्छी हो जाए। मीन्स आप देखोगे बहुत कम टाइम के ऊपर बहुत सारे पेजेस इंडेक्स हो गए हैं, जो कि एक बहुत अच्छा होता है स्टार्टिंग के डेज के स्टार्टिंग टाइम के ऊपर। तो आप वीडियो सबमिट करो, एम्बेड करो, फिर जनरेट करने के बाद जैसे आपने सबमिट किया था, ठीक है, जैसे आपने अपना नॉर्मल साइट मैप को सबमिट किया था, इसी तरीके से ओके वीडियो साइट मैप को इसी तरीके से, let me find something, तो आप देखो वीडियो साइट मैप के ऊपर भी बहुत कुछ है, आप चाहो इसको रीड आउट कर सकते हैं। वीडियो साइट मैप के ऊपर बहुत कुछ है, आप इसको रीड आउट कर सकते हैं। यहाँ यहाँ तो इतना जबरदस्त इंफॉर्मेशन है कि मैं आपको क्या बताऊं। ओके, तो वीडियो साइट मैप के ऊपर जाकर इमेज गूगल न्यूज वेबसाइट, ये सारा साइट मैप है, जाकर आप फिर उसको सबमिट कराओगे, फिर आप देखोगे that sends very good. उन सबका एक अलग सिग्नल होता है कि वो भी अगर आपके पेज में जो इम्बेड है वो भी अगर सिग्नल गूगल को भेज रही है तो आपके आप पेज को ही डिस्कवर करने के लिए भेज रही है। वो भी वहां से भी बॉट्स आएंगे तो फिर आपके पेज को ही डिस्कवर करेंगे। आपका मकसद स्टार्ट में मैंने क्या बताया था कि आप डिस्कवर कितने तरीके से करा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से भी आप अपने पेज को डिस्कवर कराओगे और फिर जब वो पेज, जब वो bot Google video site map के थ्रू आपके वीडियोस के लिए वो आ रहा है तो आपके पूरे पेज को एनालाइज करके फिर आपके पेजेस भी इंडेक्स हो रही है, ठीक है। तो ये सारा इंपॉर्टेंट तरीका है, आप अपने पेज को एक रिच मीडिया भी आप प्रोवाइड कराओ। ट्विटर इम्बेड्स, ये सारा एक रिच मीडिया होता है, तो इन सबसे आप अपने पेज को एक अच्छे तरीके से मीन्स वैल्यूएबल आप बनाओ, ठीक है। Google always find some valuable stuff. कभी कभी आप देखोगे कि ओके गाइस, तो आज इतना ही, फिर नेक्स्ट टॉपिक में मैं आपको बताऊंगा डिफरेंट स्टफ डिफरेंट टॉपिक के ऊपर। I hope it is very much clear, ठीक है। Thank you.